दूसरा प्रयोग हम अलग अलग समझा रहा हूँ आपको ताकि ख्याल में आ जाए।
दोस्तों, मनोविज्ञान एवं शिक्षा शास्त्र के इस अगले अंक में, जिसमें हम बाल अपराध कारण एवं प्रकार और उसके उपचार के बारे में पढ़ रहे हैं तो दोस्तों आज इस अंक में हम बाल अपराध का उपचार के बारे में पढ़ेंगे।
दूसरा प्रयोग है सर्व स्वीकार का। अभी हम बैठे थे, श्वास ले रहे हैं, श्वास पर ध्यान कर रहे हैं, पक्षी आवाज़ कर रहे हैं, कोई बच्चा चिल्लाएगा, सड़क से कोई ट्रक निकलेगा, ये सारी आवाज़ें हमारे चारों तरफ़ हो रही हैं।
बाल अपराध का उपचार करने के लिए दो प्रकार की विधियों का प्रयोग किया जा सकता है। नंबर एक है मनोवैज्ञानिक विधियाँ। मनोवैज्ञानिक विधियों में हम देखेंगे सबसे पहले है मनोविश्लेषण।
साधारणता ध्यान करने वाले लोग, प्रार्थना पूजा करने वाले लोग
मनोविश्लेषण इस विधि में मनोविश्लेषक द्वारा अपराधी बालक के अचेतन मन का अध्ययन करके उसके दमित संवेगों और इच्छाओं का ज्ञान प्राप्त किया जाता है।
अपने चारों तरफ़ के जगत से एक दुश्मनी ले लेते। अगर घर में एक आदमी ध्यान करने लगे
तदुपरांत मतलब उसके बाद वह उनका विश्लेषण करके बालक द्वारा अपराध किए जाने के कारणों को जानने का प्रयास करता है और इस विधि की सफलता बालक के सहयोग पर निर्भर कर रहती है, अतः उसका सहयोग न मिलने पर मनोविश्लेषक को सफलता नहीं मिल पाती है।
तो वो ध्यान के पहले जितना अशांत था उतना ध्यान के बाद दिखाई पड़ेगा। कहीं घर में बर्तन गिर जाएगा, कोई बच्चा रोने लगेगा तो उसका क्रोध और बढ़ जाएगा। उसे लगेगा कि डिस्टर्बेंस हो रहा है, बाधा पड़ रही है।
अगला जो कारण है दोस्तों दोस्तों मनो अभिनय मनो अभिनय इस विधि में बाल अपराधी को अपनी इच्छा के अनुसार किसी प्रकार का अभिनय करने का अवसर दिया जाता है।
मेरी दृष्टि में ध्यान ऐसी प्रक्रिया है जो
अभिनय करते समय वह अपने विभिन्न संवेगों, विचारों, मानसिक संघर्ष को स्वतंत्रता पूर्वक व्यक्त करता है। फलतः मतलब अंततः कुछ समय के बाद वह मानसिक शांति का अनुभव करता है और उसका व्यवहार संतुलित हो जाता है। तीसरा जो है खेल द्वारा चिकित्सा। ऐसे बालकों की खेल द्वारा चिकित्सा करते हैं, जैसे खेल द्वारा चिकित्सा में बालक को अपनी रचनात्मक प्रवृत्ति के अनुसार कोई भी वस्तु बनाने का अवसर दिया जाता है। इससे बालक की रचनात्मक प्रवृत्ति संतुष्ट हो जाती है और उसके मन का विकार दूर हो जाता है। अगला जो कारण विधि है दोस्तों, वैधानिक विधियाँ हैं। इसका, इससे भी हम बाल अपराध का उपचार कर सकते हैं। तो का, नंबर एक है कारावास। बाल अपराध का परंपरागत उपचार है कारावास। इससे केवल एक लाभ होता है, वह यह है कि कारावास में रहे बालक की जैसे जैसे बंदी की आयु में वृद्धि होती जाती है, वैसे वैसे उसके व्यवहार में परिवर्तन होता जाता है और परिणामतः कारावास से मुक्त होने के पश्चात उसकी अपराधी प्रवृत्ति निर्बल हो जाती है। अगला जो कारण है, अगला जो उपचार है दोस्तों, वह है किशोर न्यायालय। जब कोई बालक या किशोर अपराध करता है तब उसे साधारण न्यायालय में ना ले जाया जाकर किशोर न्यायालय में ले जाया जाता है। न्यायालय का वातावरण सहानुभूतिपूर्ण होता है। न्यायाधीश इस बात पर विचार करता है कि बालक का सुधार किस प्रकार किया जा सकता है। वह दो प्रकार की आज्ञाएँ देता है अपराधी को, या तो सुधार अधिकारी के पास या सुधार गृह में भेज दिया जाता है। अगला जो कार विधि है दोस्तों, प्रवीक्षण विधि है। अगली जो विधि है वह कौन सी है? प्रवीक्षण। यह वह युक्ति है जिसमें बाल अपराधी को न्यायालय से दंड मिलने पर जेल में ना भेजकर कुछ शर्तों कुछ शर्तों पर समाज में रहने की आज्ञा मिल जाती है। इस प्रकार बालक को अपना सुधार करने का अवसर दिया जाता है। प्रोबेशन काल में, प्रोबेशन काल में उसे सुधार अधिकारी के निरीक्षण में रहना पड़ता है। वह अधिकारी मित्र और संरक्षण के रूप में बालक में सुधार करने का प्रयास करता है। यदि प्रोबेशन काल में बालक में सुधार हो जाता है तो उसे जेल नहीं जाना पड़ता है। अगला जो कारण है मतलब उपचार है दोस्तों, किशोर बंदी गृह। ये बंदी गृह वास्तव में सुधार संस्थाएँ हैं। इनके बंदियों को अपने परिवार के सदस्यों से मिलने की स्वतंत्रता होती है। ये बंदी गृह में सामान्य और औद्योगिक शिक्षा प्राप्त करते हैं। उसको समाप्त करने के बाद वे नगर के किसी विद्यालय में शिक्षा ग्रहण करने के लिए जा सकते हैं। दोस्तों, सुधार की अगली जो विधि है, किशोर सुधार गृह है। यह एक प्रकार के औद्योगिक विद्यालय है जहाँ बाल अपराधियों को सुधारने का कार्य किया जाता है और सामान्य एवं व्यावसायिक शिक्षा दी जाती है। वॉर्स्टल संस्थाएँ वॉर्स्टल संस्थाएँ क्या होती हैं? ये संस्थाएँ बंदी गृह और मान्यता प्राप्त स्कूलों के बीच की संस्थाएँ हैं। इनमें साधारणतः 15 से 20 वर्ष तक की आयु के अपराधी रखे जाते हैं। ये संस्थाएँ दो मुख्य कार्य करती है। ये बाल अपराधियों को सुधारती है और उनको इस प्रकार की औद्योगिक या व्यवहारिक व्यावसायिक शिक्षा देती है कि वे जीवन में धनोपार्जन में सफल हो सकें। और भारत में यह संस्थाएँ अग्रलिखित संस्थाओं में हैं, जैसे मद्रास में पालकोट संस्था, बंगाल में बेहरामपुर और बम्बई में धारवाड़ और मैसूर और मध्य प्रदेश में एक एक बोस्टन संस्थाएँ यहाँ पर चल रही हैं। अपराधी बालकों के चरित्र में सुधार, शिक्षक की क्या भूमिका होती है जिससे अपराधी बालकों के चरित्र में सुधार आ सके? अपराधी बालकों की आदतों और चरित्र में सुधार के लिए शिक्षक को निम्न कार्य करने चाहिए। उत्तम वातावरण। विद्यालय को बालकों का शारीरिक, मानसिक, चारित्रिक और संवेगात्मक विकास करने के लिए उत्तम वातावरण का निर्माण करना चाहिए। यह कार्य शिक्षक का है। नंबर दूसरा कारण है बालकों की स्वतंत्रता। विद्यालय को बालकों की क्षमताओं और योग्यताओं का विकास करने के लिए उनको स्वतंत्र स्वतंत्रता प्रदान करनी चाहिए, पर यह स्वतंत्रता नियंत्रित और निश्चित सीमाओं के अंतर्गत होनी चाहिए। तरुण गोष्ठियों की स्थापना की जानी चाहिए। विद्यालय में तरुण गोष्ठियां, यूथ क्लब्स की स्थापना की जानी चाहिए। वैलेंटाइन के अनुसार ये गोष्ठियाँ बालकों की अपनी रुचियों और क्षमताओं को अभिव्यक्त करने का अवसर प्रदान करती है। व्यक्तिगत विभिन्नताओं का विकास। विद्यालय को बालकों की व्यक्तिगत विभिन्नताओं का अध्ययन करके उनके अनुरूप शिक्षा की व्यवस्था करनी चाहिए। ऐसा करके वह बालकों की विभिन्न योग्यताओं का विकास करने में सफलता प्राप्त कर सकता है।
अगला जो है, अच्छे पुस्तकालय की व्यवस्था। विद्यालय में सभी प्रकार की उपयोगी पुस्तकों से सुसज्जित अच्छा पुस्तकालय होना चाहिए। साथ ही उसे बालकों को पुस्तकालय का सदुपयोग करने के लिए प्रोत्साहित करना चाहिए। अगला जो है दोस्तों, उपचारात्मक व व्यावसायिक कक्षाएँ। विद्यालयों द्वारा बाल अपराध का निवारण करने के लिए एक नई विधि के प्रयोग का सुझाव देते हुए मेडिमस और जॉनसन ने लिखा है, उपचारात्मक शिक्षा की कक्षाएँ और कुछ व्यावसायिक कक्षाएँ लाभप्रद सिद्ध हो सकती हैं। नंबर सात हम देखें तो पाठ्यक्रम सहगामी क्रियाओं की व्यवस्था। बालकों में सामाजिक संबंधों का विकास करने के लिए विद्यालय में पाठ्यक्रम सहगामी क्रियाओं की उत्तम व्यवस्था होनी चाहिए। आठवां जो है दोस्तों, अनुत्तीर्ण होने की समस्या का समाधान। अनुत्तीर्ण होने की समस्या का समाधान कैसे? परीक्षा में अनुत्तीर्ण होने के कारण कुछ छात्र बाल अपराधी बन जाते हैं, अतः एलिस का सुझाव है मनोवैज्ञानिक, यदि हम असफलता की समस्या का समाधान करना चाहते हैं तो हमें छात्रों का वर्गीकरण करना चाहिए और पाठ्यक्रम एवं शिक्षण विधियों में इस प्रकार सुधार करना चाहिए कि छात्र जो कुछ भी करें उसमें सफल हों। नंबर नौ है वांछनीय सामाजिक दृष्टिकोणों का विकास। बाल अपराध का मुख्य कारण अवांछनीय सामाजिक दृष्टिकोणों का विकास है। विद्यालय सामाजिक दृष्टिकोणों के प्रति अधिक ध्यान देकर और विद्यालय से बाहर उपयुक्त क्रियाओं का असमायोजन कर इस शिक्षा में बहुत अधिक कुछ नहीं कर सकते हैं। वांछनीय सामाजिक दृष्टिकोणों का जो विकास है वह बाल अपराध का मुख्य कारण माना जाता है। अवांछनीय सामाजिक दृष्टिकोण का विकास विद्यालय समाज दृष्टिकोणों के प्रति अधिक ध्यान देकर विद्यालय से बाहर उपयुक्त क्रियाओं का सम आयोजन करके इस दिशा में कुछ कर सकते हैं। नंबर दस है योग्य शिक्षकों की नियुक्ति। विद्यालय में योग्य शिक्षक जो कि मनोवैज्ञानिक दृष्टिकोण बालकों का देख सके, जैसे विद्यालय में नियुक्त किए जाने वाले शिक्षकों में निम्नांकित विशेषताएँ होनी चाहिए, जैसे उनको बाल मनोवैज्ञानिक का पर्याप्त ज्ञान होना चाहिए ताकि उनको बालकों की रुचियों, इच्छाओं, अभिवृत्तियों को समझने में किसी प्रकार की कठिनाई ना हो। उनको बालकों के प्रति प्रेम, सहानुभूतिपूर्ण का व्यवहार होना चाहिए। उनको बालक का मित्र, सहायक और पथ पर प्रदर्शक होना चाहिए। उनको नवीन शिक्षण विधियों और शिक्षण के उपकरणों के प्रयोग में कुशल होना चाहिए। उनको बालकों की समस्याओं का समाधान करने के लिए सदैव तत्पर रहना चाहिए। दोस्तों, अगले भाग में हम पढ़ेंगे बाल विकास एवं शिक्षा शास्त्र के वस्तुनिष्ठ प्रश्न के बारे में। तो दोस्तों, यह जो जानकारी हमारे द्वारा आपके लिए शेयर की जा रही है, कैसी लगी? चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और अंत में आपके अंदर बैठे परमात्मा को प्रणाम करता हूँ। मेरा प्रणाम स्वीकार करें। धन्यवाद।